मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय, आप समस्त भारत के वैसे छात्रगण जो सामान्य प्रतियोगी परीक्षा के तैयारी में लगे हुए हैं ताकि आपको गवर्नमेंट जॉब प्राप्ति हो, इनके मनोबल के संवर्धन के लिए मैं <clears throat> सफलता की सीरीज प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। और आज उसके पहले अंक में मेरे पास सबसे पहले आपको मैं ये बतला देना चाहता हूँ कि 2000 से ऊपर छात्र मेरे अध्यापन काल में मेरे अध्यापन से लाभ उठा करके विभिन्न विभिन्न गवर्नमेंट जॉब में जा चुके हैं। और इसी के श्रेणी के तहत, और वो बेहद ही सामान्य वर्ग के परिवार से आते थे जिन्होंने ये सफलताएँ हासिल की हैं। तो मैं समस्त भारत के छात्रगण, उनके मनोबल ऊँचा करने के लिए मैं ये आपको सीरीज प्रस्तुत कर रहा हूँ, सफलता की सीरीज प्रस्तुत कर रहा हूँ, ये SUCCESS STORY लेकर के आया हूँ। तो आइए प्रथम SUCCESS STORY को मैं बिना राग रपेट के साथ शुरुआत करता हूँ। और ये प्रथम जिन छात्र का नाम मैं आपको पेश कर रहा हूँ, और उस छात्र का नाम है रंजन कुमार। इनको गाँव में कुंदन कुमार नाम से जाना जाता है। रंजन कुमार गाँव में कुंदन कुमार नाम से जाना जाता है। पिता का नाम सहदेव महतो और ग्राम इनका खोकसाहा पड़ता है, जो कि पोस्ट माधोपुर के अंतर्गत जिला समस्तीपुर बिहार राज्य के अंतर्गत पड़ता है। आप जानते हैं कि बिहार में गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए बहुत सामान्य वर्ग, गरीब वर्ग के लड़के में एक जबरदस्त क्रेज होता है। ये छात्र रेलवे में, भारतीय रेलवे, इंडियन रेलवे में टेक्निकल ग्रेड थ्री के एग्जामिनेशन में इलाहाबाद बोर्ड में इसकी फाइनल सिलेक्शन हुई है और इसे लखनऊ डिवीजन आवंटित किया गया है। इसके पहले आप ध्यान रखिए कि ये 2012 ईस्वी के जून वाले कंबाइंड कोर्स में मुझसे पढ़ा था और कंबाइंड कोर्स मेरा 18 महीने का कोर्स हुआ करता था उस समय। आमतौर पर उसको समाप्त होने में दो-दो वर्ष लग जाते थे। कंबाइंड कोर्स समाप्त करके वो छात्र कुछ दिन के लिए दरभंगा, कुछ दिन के लिए समस्तीपुर अपने स्वाध्याय के लिए वहाँ चला गया, जबकि बहुत गरीब वर्ग का लड़का था, लेकिन वहाँ चला गया चूँकि गाँव में उसको कुछ व्यवधान थोड़ी सी बहुत होती थी। तो उसके समा-, समाप्ति के बाद वो स्वाध्याय करता रहा, अपनी तैयारी में लगा रहा। आप छात्रगण ये ध्यान रखिएगा कि आपकी तैयारी में सतत कंटिन्यूटी एक बहुत बड़ा आपका अवयव है जो आपको सफलता के शिखर तक ले जाएगी। इसके पहले आपको कई तरह की समान असफलताएँ भी झेलना पड़ेगा और कुछ ऐसे भी असफलताएँ जो आपको अंतिम मोड़ पर मिलेगी और कभी-कभी तो आपका मन, इसमें ध्यान रखिए कि आपका मनोबल टूटने लगेगा, आपका धैर्य जवाब देने के मोड़ पर आ जाएगा, लेकिन वहाँ पर आपको टूटना नहीं है। और जवाने वाले आपको उल्टा सीधा हमेशा ध्यान रखिएगा कि नकारात्मक सोच वाले व्यक्ति बहुत ज्यादा होते हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा होते हैं जो आपका माखौल उड़ावेंगे, आपका मजाक उड़ावेंगे, आप, आप पर ध्यान रखिए, छीटा किसी करेंगे, इस तरह की समाज में लोग भरे हुए हैं। इन सब बातों पर ध्यान नहीं देना है। इस आठ वर्षों के दौरान वह बीपीएससी चौसठवीं प्रशासनिक सेवा में बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के प्रीलिम्स को क्वालिफाई किया। मुख्य परीक्षा की चूँकि तैयारी उसकी संपूर्ण पूर्ण नहीं थी, इसलिए उसमें उसको सफलता न मिली। सिविल कोर्ट में क्लर्क के एग्जामिनेशन के लिए वो इंटरव्यू तक पहुँचा, उसमें भी उसको अंतिम रूप से सफलता न मिली। एसएससी कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल में मेंस तक पहुँचा, अंतिम सफलता उसमें भी नहीं मिली। एसएससी का एक और एग्जामिनेशन आता है मल्टीटास्किंग स्टाफ, जिसमें डिस्क्रिप्टिव में मात्र चार नंबर से अंत में इसको छूट गया। अंत में वो रेलवे ग्रुप डी के भी एग्जामिनेशन में लिखित परीक्षा क्वालिफाई करने के बाद फिर दौड़ में छट गया। कई तरह के परीक्षाओं में आंशिक रूप से इसको सफलता मिली, लेकिन अंतिम सफलता इसकी दूर थी। मन मनोबल थोड़ा धैर्य चूक भी रहा था, लेकिन फिर भी इस छा, ये छात्र लगा रहा। आप, आप इस बात को गंभीरतापूर्वक सोचे कि जिस छात्र ने मुझसे कोर्स 2013 के दिसंबर में खत्म किया, 2012 के जून से शुरू किया, 2013 के दिसंबर अथवा 2014 के आरंभिक अर्धरार्ध में खत्म किया, और उसके बाद से अभी 2020 के आज मैं आपको जो कह रहा हूँ वो 5 जून को कह रहा हूँ, लगभग इन 8 वर्षों के दौरान उसने सतत वो लगा रहा। इसी को कहते हैं कंटिन्यूटी। और इसमें आइए कि ये छात्र जो है अंत में जाकर के इसको रेलवे में टेक्निकल ग्रेड थ्री में इसको सफलता मिली है और इसकी नियुक्ति पत्र आ गई है। इसका आप फोटो मेरे साथ थंबनेल पर देख भी सकते हैं। थंबनेल पर आपका लगा हुआ छात्र का जो फोटो है वो उसी का फोटो है जिसका नाम गाँव में आपका कुंदन कुमार के रूप में जाना जाता है, उसी का फोटो है। आइए, ये छात्र पहले आता है कि योगेश तारा कंपटीशन कोचिंग में मुझसे पढ़ने के लिए आया कैसे। योगेश तारा कंपटीशन कोचिंग रोसड़ा में अवस्थित है, समस्तीपुर जिला में है। ऐसा था कि खास करके ग्रामीण क्षेत्र होने के कारण और उस समय स्वाभाविक है कि पोस्टर बहुत चिपकाई जाती थी, जो सब छात्र सफलीभूत होते थे, ताकि ग्रामीण प्रवेश के छात्र जिनको नकारात्मक सोच ही सुनने को मिलता है, उनमें मनोबल संवर्धन के लिए मैं पोस्टर सफलीभूत छात्र का नाम, उनके गाँव का नाम और वो किस डिपार्टमेंट में सेलेक्ट हुए हैं, इन सब का नाम मैं दे करके चिपका देता था क्षेत्र में। उसी उसी पोस्टर को ये छात्र देख करके और इसने कंबाइंड कोर्स की शुरुआत की। साढ़े तीन से साढ़े चार, एक घंटे का इसके इसका बैच होता था और यह इसमें पोस्टर देख करके यहाँ आया। यहाँ पर ग्यारह दिन की फ्री क्लासेज होती थी। फिर उसके बाद नामांकन के लिए मैंने ऐसा नहीं कहता हूँ जो मैंने इसको फ्री पढ़ाया, नामांकन के लिए इससे छह सात हजार रुपए मैंने लिया भी होगा और उस छह सात हजार रुपए में मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है कि छह हजार ली गई होगी या सात हजार ली गई, ये तो मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है उसमें कितनी ली गई थी, क्योंकि ये मेरे स्टाफ लेते हैं। तो ये पैसा इसके नानी ने अपना जेवर बेच करके और तब इसको दिया। चूँकि इसके पिता बराबर गंभीर रूप से बीमार रहते थे, जब ये बच्चा चार पांच साल का था उसी समय से इसके पिताजी गंभीर रूप से बीमार होकर के और हॉस्पिटल में ही प्रायः इनकी उनकी जीवन बीतती है और हॉस्पिटल में ही रहा करते थे। यहाँ तक कि ये ध्यान रखिएगा कि उनके पास कोई आर्थिक स्थिति नहीं थी कि वो अपने बच्चे को पढ़ा पाते। तो नानी ने जेवर बेच करके, नानी इसका गाँव बोरिया गाँव पड़ता है, ये रोसड़ा से थोड़ा बगल में ही पड़ता है, और बोरिया गाँव में नानी ने जेवर बेच करके और इसको पैसा वहन की और संस्थान में एडमिशन लिया। अब एक प्रश्न ये भी आता है कि इतने गरीब छात्रों को मैंने पैसा, आखिर मैं भी तो एक संस्थान चलाता हूँ जहाँ एक पूरी सिस्टम की टीम चलती है, पंद्रह पंद्रह व्यक्ति काम करते हैं, और यदि मैं ये भी शुल्क ना लूँ तो फिर इस पूरे सिस्टम को चलाना कैसा होगा। और फिर एक और भी चीज है कि मुझे भी मेहनत करने में, श्रम करने में शायद वो संपूर्ण आनंद न आवेगा। लेकिन आइए छह हजार और सात हजार रुपए वहन करने के बाद यदि जॉब की प्राप्ति हो जाए तो मैं समझता हूँ ये बहुत ही, जिसको कह सकते हैं कि नगण्य ही रकम हो यदि इस तैयारी के माध्यम से। हालाँकि छात्र का स्वयं श्रेय जाता है, ये इतनी लंबी तैयारी में लगा रहा है, ये उसका स्वयं श्रेय जाता है। अब आइए, किसके पास मात्र सात आठ कट्ठा की ही जमीन थी, बहुत छोटा जमीन का टुकड़ा, सात आठ कट्ठा, जिसमें इसकी मां ही प्रायः खेती किया करती थी, क्योंकि इनके पिताजी तो बीमार रहते थे और इस बच्चे को सिर्फ पढ़ने के लिए कहती थी। देखिए मां का संघर्ष, जबकि मां बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, एक गाय भी रखती थी और इस गाय का भी देखरेख मां ही करती थी और इसका दूध भी बेच करके इसके पढ़ाई हेतु पैसा जुटाती थी। फिर ये छात्र समस्तीपुर में शिफ्ट हो गया। समस्तीपुर जिला पड़ता है जो रोसड़ा से तीस किलोमीटर दूर दूर अवस्थित है, वहाँ शिफ्ट हो गया, चूँकि गाँव में उसको परेशानी थोड़ी रहती थी और वहाँ पर सतत लगा रहा। और स्वाभाविक है कि ये परीक्षा देता रहा, कई चरण में इसको अंत चरण में असफलता मिल जाती थी, लेकिन निराश नहीं हुआ। लोग इस समय इस पर तरह तरह की टिप्पणियाँ करते थे, फिर भी इसने इस कान से सुना, इस कान से निकाल दिया। और आज ये छात्र जब मुझे, मुझसे मिलने आया और सफलता की अपनी <clears throat> स्वाभाविक है कि अपॉइंटमेंट कार्ड देखा तो मुझे असाधारण खुशी हुई और अपनी जीवन की इस सार्थकता से मैं भी अभिभूत हुआ। लेकिन इसमें पूर्ण सफलता का श्रेय मैं ये मानता हूँ कि ये कुंदन कुमार छात्र को जाता है, संपूर्ण सफलता का श्रेय। ऐसा ध्यान रखिएगा, इसका मूल नाम रंजन कुमार है और इनके गाँव का नाम कुंदन कुमार। संपूर्ण सफलता रंजन उर्फ़ कुंदन कुमार को जाता है, रंजन कुमार उर्फ़ कुंदन कुमार, और इस, इस इतनी लंबी तैयारी में लगा रहना यही। तो मैं तमाम भारत के छात्रगण को कहना चाहता हूँ कि आप कभी भी निराश ना होएँ। लोग आपके बारे में तरह तरह की टिप्पणियाँ करेंगे। प्रतियोगी परीक्षा में आप लगे हुए हैं, आपको ध्यान रखिएगा कि कई तरह की बातें आपको सुननी पड़ेगी। आप इस बात को दिमाग में बिठा ले, ये दुनिया निन्यानवे प्रतिशत लोगों से ऐसे लोगों से भरा है जिनके मस्तिष्क में नकारात्मक सोच ही भरी रहती है। इनका काम है दूसरे पर टिप्पणी करना, मज़ाक उड़ाना, उन पर तरह तरह के व्यंग करना। एक प्रतिशत ही लोग होते हैं जिनकी सोच सकारात्मक होती है, उनके अंदर रचनात्मक सोच होती है और इसी से दुनिया चलता है। और जिनके पास लगन है, धैर्य है, उनके आरे कभी भी गरीबी नहीं आवेगी। मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ। सतत आपको यदि आप लगे हुए हैं तैयारी में, हर हाल में आपको सफलता मिलेगी मिलेगी। अब कुंदन को ये जो जॉब प्राप्त हुआ है रंजन उर्फ़ कुंदन को, तो स्वाभाविक है कि इस जॉब में उसे कई चीज़ की प्राप्ति हुई। गवर्नमेंट जॉब में सबसे बड़ी होती है सिक्योरिटी, और सिक्योरिटी के बाद ध्यान रखिएगा कि अब कोई भी ऐसा गवर्नमेंट जॉब नहीं है जिसमें 25 से तीस हज़ार के बीच कम उसे सैलरी मिलेगी। ये सैलरी अभी रंजन की उम्र यदि मान लीजिए कि 21 वर्ष है तो लगभग मिनिमम तो सैंतीस वर्ष की जॉब तो होनी ही होनी है, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस वर्ष की जॉब, ये सैलरी बढ़ती रहेगी। आप इसको ही गुना कर दीजिए एवरेज तीस को बारह से, तो तीन लाख साठ हज़ार, उसको फिर सैंतीस से गुना कर दीजिए, वो करोड़ों में पहुँच जाता है। तो मैं आपको फिर जब रिटायर करेगा तो ग्रेटिट्यूटी कई तरह की इससे लाभ मिलता है। और सबसे बड़ा गवर्नमेंट जॉब में है सिक्योरिटी। इस सिक्योरिटी का सबसे बड़ा चीज़ तो हमने देखा जी इस कोरोना काल में कि कई लोग ऊँचे ऊँचे पद पर थे और आज उन्हें बैठना पड़ा, कई की जॉब छूट गई, लेकिन गवर्नमेंट जॉब वाले सिक्योर रहे। तो मैं भारत के तमाम छात्रगण चाहे छात्र हो, छात्रा हो, जो प्रतियोगी परीक्षा, समान प्रतियोगी परीक्षा में लगे हुए हैं, उनसे मैं आग्रह करूँगा करबद्ध कि आप अपने तैयारी में सतत लगे रहें, कभी भी डिसकंटिन्यू ना होए, कभी भी मनोबल ना आप नीचा करें, चाहे लोग कुछ भी कहें, सफलता आपके कदम चूमेगी, हर हाल में आप सफलीभूत होंगे। आपकी आज न तो कल आपको सफलता मिलनी ही मिलनी है, तय माने। मेरे पास तो इस तरह के 2000 से ऊपर छात्र के उदाहरण है। मैं बीच बीच में आपको सुनाता रहूँगा बीच बीच में आपका मनोबल संवर्धन करता रहूँगा ता, ताकि आप पर किसी भी नकारात्मक टिप्पणी का असर न पड़े। और इस तरह से मैं सुनील जी आपसे विदा ले रहा हूँ और पुनः मैं रंजन कुमार उर्फ़ कुंदन कुमार को इस रेलवे में अंतिम रूप से सफलीभूत होने के लिए मैं बधाई देना चाहता हूँ। और technical grade three Allahabad board में इसकी नियुक्ति हुई और लखनऊ डिवीज़न में जब इसको पोस्टिंग के लिए ये जाएगा और इसके अब पूरी ज़िंदगी जो ये गवर्नमेंट जॉब करे, इसके लिए मैं ढेर सारी शुभकामना देता हूँ। इस तरह से मैं सुनील जी आपसे विदा ले रहा हूँ और पुनः मैं आपसे आग्रह कर रहा हूँ कि आपने यदि अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब न किया है, जो बिल्कुल फ्री है, इसका नाम है SUNILJEE KHANTI BIHARI। समस्त भारत के प्रतियोगी परीक्षा में संलग्न छात्रगण, आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं आपके लिए एक से एक विषय वस्तु की जानकारी और मनोबल संवर्धन की जानकारी लेता रहूँगा और मैं दावा करता हूँ कि आप पर समाज की नकारात्मक टिप्पणी का मैं कोई असर नहीं पड़ने दूँगा। जय बिहार, जय भारत।